जैहिंद वंदे मात्रम स्वागत है आप सभी का विजय पत्थ एजूगेशन पालोंपुर में आज एक वार फिर से मैं आप सबके सामने एक complete practice set जो की all competitive exam के लिए काफी important रहेगा वो आप सबके सामने में यहाँ पे लेके आया हूँ जिसमें specially जो हिमाचल के आपके आने वाले upcoming exam है HRTC conductor का आपका exam pending है हिमाचल पटवारी जल्दी ही नई सरकार जो है वो उसकी घोशना करने वाली है HPSI सब inspector का जो आपका exam है वो आपका आने ही वाला है इन सभी exam के लिए आपका ये practice set most important रहेगा इस practice set में हम जो भी आपके subject आपके paper में पूछे जाने वाले हैं जी के है math, science, reasoning, हिमाचल जी के और साथ में English जो है आपका ये main आपके subject रहते हैं साथ में current affair भी आपसे पूछा जाता है इन सभी के हम जो है वो mixed question आज हम यहाँ पे discuss करने वाले हैं easy to moderate level की यहाँ पे बात करेंगे जिसमें कुछ हमारे previous year की question भी रहेंगे, कुछ हमारे updated new question रहेंगे, so start करते हैं आज की इस class को, so सबसे पहले number वे बात करते हैं math की, math का आपके पास यह पहला question दिया गया है, जल्दी से इस question को आप solve करें, इसी परकार की आपको back to back classes जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगी पहला question आपके सामने दिया गया है, target आप लेके चलें, आज इसमें हम जीके math, science, reasoning, english और हिमाचल जीके के total 60 question हम discuss करेंगे, उन 60 में से लगबग आपके 50 से जादा जो हैं वो आपके answer जो हैं वो बिल्कुल सही होने चाहिए, क्योंकि अभी कुछ चाइम पहले जो आपका हिम type से जादा तो उनकी merit ही जाती है, मतलब कि अब आपके पास इतना time नहीं है कि आप 60% 70% exam करके आए और selection हो जाए, कम से कम आपको 90 से 100% तक आपको अपनी accuracy लेके चलना है, तभी आपको जो है वो 2013 में आपको job जो है वो मिलने के जादा chances रहेंगे, पहला question है math का आप सब के स दिया गया है यहाँ पर इस value को आपको open करना है, 3 की power 1 का मतलब है, 3 उसके आगे बोला गया है 3 की power minus 1, इसका मतलब होता है 1 बटा 3, जब भी value उपर minus में होती है, जब इसको नीचे लेके जाते हैं तो value किसमें हो जाती है, प्लस में हो जाती है, उसके आगे है 3 का square, 3 का square कि और प्लस तीन माइनस के दो तो जब यह तीन नीचे जाएगा तो यह value किस में हो जाएगी positive में हो जाएगी तो अब इस value को आप open करें कितना आप cancer आएगा इस 3 के square को जो है वो आपको open करना है तो 3 का square मैं यहीं पर लिख देता हूं यह अधे सस्किल पाएगा इतना आयहां पर बनेगा आपके पास 8 & 2- Positive इसने को मिलेगी अब सबको जो है वो आपको एड़ करना है कितना आपका अंसर यहां पर रहेगा तो कि सबको आप एड़ करें कि आपका राइट अंसर यहां पर रहेगा चेक कर लें कहीं पर गलती तो नहीं हुई है यहां पर 3 और 9 का LCM आपके पास आएगा सोरी यहां पर 9 की जगा जो है वो 3 आएगा यहां पर mistake हुई यहां पर आएगा 3 तो अब आप एड़ करें कितना आएगा 27 और 3 होते हैं आपके 30, 30 और 80 हो गए आपके 110, 111 और 112 112 तो 112 बटा 9 जो है वो आपका जो है वो इस question का सही answer रहेगा 112 बटा 9 और यह कौन सा option आपका रहेगा option number A option A जो है वो आप सभी का इस question का बिल्कुल सही answer रहेगा जल्दी से अगले question को आप solve करें square root के chapter से आपका important question रहेगा 40, 32 और 7 दोनों के उपर under root दिया गया है अब आपको पता है 7 किसी का root नहीं होता वैसे ही 40, 32 भी किसी का root नहीं होता तो दोनों को आप 1,8 कर लें root आपने 1,8 लगा लिया 40, 32 as it is रहेगा into 7 आप कर दें आप दोनों को multiply कर दें कितना आएगा साथ में आप multiply कर सकते हैं multiply किया 7 से, 7 को 2 से किया 14, 1 का साथ यह 21, 22 तो यह 2 आजाएगा और 7 चोके 28, 28, 22, 4 28, 22 और 4 यह बना अब आपको इसको break करना है तो break करने के लिए आप जो है वो square root की tricks को आप हमारे साथ सीख सकते हैं description में आपको link मिल जाएगा यह playlist में आप उस चीज को check कर सकते हैं कैसे square root को find out किया जाता है last के दो number को अलग करते हैं starting के जितने भी अक्षर बसते हैं उनको अलग करते हैं यह 16 के square के आसपास रहता है और 24 जो है इसका यह जो 4 है यह कहाँ पे आता है यह 8 में आता है 8 into 8 64 तो 168 जो है वो हमारा right answer रहेगा जो की option number B में हमारा यहाँ पे fit है next question की बात करते हैं अगला प्रशन आपके पास दिया गया है काफी अच्छा प्रशन है पटवारी से related आपके important question की series चली है धुआदार आपके पास question चले है जल्दी से इस question को आप solve करें क्या right answer रहेगा यहाँ पे आपके पास दिया गया है 2 की power 3 और उसकी power 2 और बरावर है 4 की power x तो जब आप इस question को यहाँ पे solve करेंगे सबसे पहले आपने इस value को solve करना है 2 की power 3 कितनी होती है 2 की power 3 होती है 8 और 8 का square यहाँ पे बचा यहाँ पे है 4 की power x तो 8 का square कितना हो गया 64 64 बरावर है 4 की power x अब आपको ध्यान में रखना अगर यह 4 की power कुछ है तो यहाँ पर भी 4 की ही power आपको कुछ करनी है 64 का मतलव होता है 4 की power 3 और यहाँ पे आगे 4 की power x 4 से 4 कट गया x की value कितनी आपके पास मिलगी x की value मिलगी आपके पास 3 अब आपको क्या find out करना है 3 की power x आपको निकालना है तो 3 की power x x कितना निकाला आपने 3 और 3 की पावर 3 किस के बराबर 27 के बराबर तो option D जो है वो आपका क्या रहेगा इस question का बिलकुल सही answer रहेगा धुआदार question आपके पास चले है LCM से question आपका चोथा question आपका math का आचुका है 120 और 450 का LCM आपको निकालना है क्या इसका LCM रहेगा जल्दी से question आप solve करें सबसे simple method है LCM के निकालने का जो आपका गुणनखंड का method रहता है उसी method से हम जो है वो क्या निकालते है LCM निकालते है 120 और 450 का क्या निकालना है आपको LCM निकालना है बिल्कुल बच्चों वाला method जो है उससे हम यहां पर इस चीज को solve करेंगे इसके अराव LCM निकालने का और कोई भी दुनिया में easy method नहीं है ट्रिक से आप इसको easily solve कर सकते हैं लेकिन ट्रिक को समझने के लिए आपको जादा दिमाग लगाना पड़ेगा ज्यादा puzzle हो सकते हैं आप इसलिए बिल्कुल simple method से इसको solve करें दो से काटा 120 कटेगा 60 बार 40 का 450 किसका आदा है 225 का उसके बाद फिर से किससे काटेंगे दो से काटेंगे दो से कट जाएगा आएगा 30 और 225 हमारा नहीं कटता है उसके बाद दो से फिर से काटा 30 कटेगा 15 बार 225 हमारा कटता नहीं है उसके आद हम बात करेंगे 3 से तो 3 से कट जाएगा 5 तेया 15 और 5, 6, 7, 8, 9 ये भी हमारा 3 से कट जाएगा कितनी बार कटेगा 7 तेया 21, 1 और 5 तो ये बना 75 उसके बाद डाइरेक्ट हम 3 से काट सकते हैं ये तो 5 तो कटेगा नहीं 25 तेया 25 तेया 25 आगया फिर 5 से काटेंगे 1 बार फिर ये 5 बार और लास्ट में 5 बार तो 1 और 1 तो ये सभी मेरा क्या बना जो आपके इस वाली साइड लिखे गए हैं ये सभी क्या बने मेरे LCM बने LCM आप निकालेंगे स्टार्टिंग में क्या है आप 2 इंटू 2 इंटू 2 multiply करेंगे 2 इंटू 2 आगे क्या चीज है 3 इंटू 3 3 इंटू 3 आगे क्या है 5 गुणा 5 हर बार आपको क्या करना है 0 बाली टर्म को आपने बनाने की ट्राइ करनी है यहां पर कितना बना 5 गुणा 5 बना 25 25 दूने कितने 50 50 दूने 100 100 को 2 से किया तो कितना आगया 200 200 को किसे करेंगे 3 गुणा 3 9 9 दूने 18 तो LCM कितना आगया 1800 जो कि option कौन से इसमें है option B में आपके पास रखा गया है I hope आपको हम question यहां पर discuss करने वाले हैं हिमाचल पतवारी की आपकी नई series जो है वो start हुई है साथ में HRTC conductor का भी आपका जो आने वाल upcoming exam है उसके लिए भी आप यहां पर आप साथ में त्यारी कर सकते हैं आप सभी को पता है हमारा HP SSC जो है online exam जो है वो हो सकता है या फिर आपका जो exam का level है उसको भी कुछ हतक बढ़ाया जा सकता है अगला प्रशन percentage के chapter से आपके लिए डाला गया है fifth question है math का जल्दी से इस question को आप solve करें 90 रुपे का 83 से यह एक वाटा 3 प्रतिशत कितने रुपे के 60 प्रतिशत के बराबर है काफी अच्छा प्रशन यहाँ पर जो है वो आपके सामने दिया गया है जल्दी से इस question को आप try करें किया इसका right answer रहेगा solve करते हैं यहाँ पर क्या चीज बोली गई है 90 मैंने लिख लिया का का मतलब है गुणा 83 से ही एक बटा 3 इसको open करेंगे 3 तेया 9 8 तेया 24 249 इनको multiply किया 249 और plus के एक कितना बना 250 बटा 3 यह तो open करने पे आ गया percentage को हटाएंगे तो आपके पास बनेगा 1 बटा 100 कितने रुपे के बराबर है यह आपसे पूछा तो हमने कितने रुपे मान लिए X रुपे का X रुपे का क्या बोला है 60 प्रतिशत तो प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे के आएगा अब आपको कह निकालना यहां से X की value निकालनी है कटिंग करेंगे जल्दी से क्या हमारा right answer रहेगा 100 से हमारा 100 cancel out हो जाएगा उसके बाद इस 60 को हम क्या करेंगे इस 60 को हम दूसरी तरफ ले जाएगे तो हमारे पास कितना बचा 90 गुणा 250 और यहां पे है हमारे पास 360 कहां उपर से आजाएगा नीचे कटिंग करेंगे क्या right answer रहेगा 0 से हमने 0 को काट दिया 3 से जो है वो 2 बार कटेगा 3 से जो है ये 3 बार कटेगा 3 से 3 हमारा कट गया और 2 से 500 जब हमारा कटेगा तो 500 का था कितना 125 रुपे 125 रुपे option B जो है वो हमारा इस question का right answer यहां पर रहेगा तो धुआदार question की शुरुआत यहां पर आपके सामने हो चुकी है वीडियो को like करें जादा से जादा शेयर करें अपने दोस्तों में और साथ में चैनल को subscribe करें ताकि जब भी कोई एक नई धुआदार वीडियो यहां पर हम लेके आएं तो सबसे पहले जो है वो आप अपने आपको यहां पर check कर सकते हैं कि कितने question आपके वहां पर विल्कुल सही हो सकते है एक साड़ी उननी सो रुपे में बेची जाती है और विक्रेता को 5 प्रतिशत का नुकसान होता है बोला गया है तो इस question को आप try करें उननी सो रुपे में बेची जाती है तब ही उसको क्या होता है पांच की हानी नुकसान होता है इसका मतलग कहीं न कहीं इस उननी सो रुपे में क्या छिपी है पांच रुपे की हानी पांच प्रतिशत का लो सो जो है वो क्या है छिपा हुआ है तो इसका मतलब जब आप इस question को try करेंगे तो ये किसकी value दी गई है ये 95% की value दी गई है हर बार profit low 100 से check किया जाता है 5% की हानी मतलब 5 कम कर देंगे तो 95% की value आपके पास direct कितनी दी गई है ये दी गई है 1900 रुपे एक प्रतिशत की value कितनी आ जाएगी 1900 और 95 कहां जाएगा नीचे अब आप से पूछा है 15% का लाब कमाना है 100 के उपर 15 का क्या कमाना है लाब कमाना है profit कमाना है तो लाब कमाने के लिए कितनी value पहुंच जाएगी 115 पे पहुंच जाएगी इसका मतलब आप से value कितनी की पूछी है 115 की आप से value यहाँ पर पूछी गई है जल्दी से इस question को आप solve करें और अपना answer निकालें 19 से कटेगा 5 वार 5 से कटेगा 23 वार और 23 को 20 से गुणा करने पर आएगा 2300 जो की answer कौन सा है हमारा answer D हमारे पास यहाँ पर बिल्कुल सही answer रहेगा अगला प्रशन सातमा प्रशन है आपके पास ओसत आप से पूछा है कुछ अलग टाइब के question मैंने यहाँ पे आप सभी के सामने लेके आया हूँ अगर आप पिछले साल का पंचायत सेक्टरी का अगर आप exam देखेंगे या फिर हिमाचल पतवारी का exam आप देखते हैं इसी परकार के डिटो question जो है वो आपके उस exam में पूछे गए थे क्योंकि कई बार बच्चे जो हैं बोलते हैं सर इस type के question हमारे exam में नहीं आते इस type का question हमने कभी exam में देखा ही नहीं आप इसको क्यों करवा रहे हैं तो प्यारे बच्चो अगर आप हिमाचल पतवारी का या फिर हिमाचल सेक्टरी का जो पिछले साल exam पंचाइद सेक्टरी का exam हुआ था अगर आप उस exam को देखेंगे तो आपको level का पता चलेगा कि जो आपका 10th based exam रहता है पंचाइद सेक्टरी का जो पिछले साल हुआ था उसमें math जो है वो किस level का जो है वो पूछा गया था उस math को सिर्फ और सिर्फ वही कर सकता था जिसने काफी था तक जो है वो practice की हुई थी उसमें trigonometry के आपके question पूछे गए थे साथ में height and distance की question थे उसके साथ में आपके distance formula के प्रशन थे उसमें समानतर श्रेणियों के प्रशन थे APGP का question था तो उस type के भी question आपके exam में जो है वो geometry वाले question भी आपके exam में पूछे जाते हैं तो आपको tension नहीं लेनी है सभी परकार के question यहाँ पर discuss करेंगे अगला question जो है इसका आपको ओसत निकालना है इस question को आप try करें A square minus B square का formula आप लगाएंगे क्या formula बनेगा A plus B A minus B X और Y है इसलिए A और B की जगा X और Y लिख देंगे formula मैंने लगा दिया A plus B A minus B यह A square minus B square का formula है और बरावर है 80 यहाँ पर X minus Y की value मेरे को given है वो कितनी है आठ दी गई है यहाँ पर मैं value भर दूंगा तो X plus Y की value यहाँ पर है 8 और बरावर है 80 यह 8 ऊपर से कहां जाएगा नीचे 8 से 80 कटा 10 तो X plus Y कितना आ गया 10 आ गया और X minus Y कितना है 8 है अब आप खुद चेक कर सकते हैं ऐसी कौन सी दो value है जिनको जमा करने पर 10 आए और minus करने से 8 आए तो यह तो आप खुद भी चेक कर सकते हैं जैसे कि 5 और 5 कितने होते हैं 10 लेकिन क्या minus करने पर 8 आता है नहीं आता है तो यह तो आपका hit and trial का question यहां से हो सकता है वैसे आप इसमें bilopen भी दी या elimination method हम जिसको बोलते हैं उसका भी आप यहां पर use कर सकते हैं लेकिन x plus y ऐसी कौन सी दो value है जिनको plus करने पर 10 आए और minus करने पर कितना आए 8 आए तो खुद आप चेक करें क्या इसका right answer रहेगा क्या इसका right answer रहेगा चेक करें आप यहां पर ओस्त आपसे पूछा है सबसे पहले x और y की value आपको निकालना है तब भी आप क्या निकाल सकते हैं ओस्त जो है वो आप निकाल सकते हैं एक और method है इसके ओस्त निकालने का बट सबसे पहले आप x और y की value को चेक करें क्या right answer रहेगा जैसे कि अगर मैं मान के चलता हूँ कि x जो है अगर मैं उसको ले लेता हूँ कितना यहाँ पर 10 में से 2 चलेगे तो 8 लेकिन प्लस करने पर 10 नहीं आएगा और कौन सी value हमारे पास हो सकती है 9 और 1 हमारे पास value हो सकती है 9 और by की value कितनी एक दोनों को add करने पर 10 माइनस करने पर 8 अब मेरे से क्या कुछ है x और by का उसत तो by x और by का उसत कैसे हम निकाल सकते है sum of all value तो 9 और 1 add कर दिया divide by 2 कर दिये यह उसत का formula लगाए 9 और 1 10 10 बटा 2 answer कितना 5 दुआधार question है आपके पास option D इसका बिलकुल सही answer यहाँ पर रहेगा अगला question question number 8 यह आपके ratios के chapter से जो है वो question डाला गया है check करें क्या इसका right answer रहेगा question में बोला गया है 3 बटा 7 P बराबरा 4 बटा 11 Q तो P और Q का नुपात निकालना है सबसे पहले P और Q की value आपको calculate करनी है तो कैसे आप check करेंगे 3 बटा 7 P दिया गया है 4 बटा 11 Q दिया गया है तो Q को आप दूसी तरफ ले आए नीचे आप ले आए और 4 बटा 11 यहीं पे है value दूसरी तरफ ले जाएंगे तो opposite हो जाएगी 7 चोके 28, 11, 33 तो P और Q की value कितनी आगी 28 और 33 तो P ratio Q भी कितना बना 28 ratio 33 बना 28 ratio 33 कौन सा option है option C हमारा इस question का बिलकुल सही answer रहेगा age से related question भी डाला गया है आप चेक कर सकते हैं हिमाचल पतवारी के exam में यह आपका question जो है वो पूछा गया था R और S की बरतमान आयू का नुपात 11, 17 है 11 वर्स पहले इनकी आयू का नुपात 11, 20 था R की बरतमान आयू आपको question में चलती है multiple में चलती है इसलिए 7 में क्या लगाएंगे xx लगाएंगे यह हमने यहाँ पे लिख दिया 11 वर्स पहले पहले की बात है इसका मतलब minus करेंगे दोनों में कितने वर्स 11, 11 वर्स अब I.U. कितनी हो जाती है 11 और 20 हो जाती है इस question को आप solve करें और answer आप निकालें 20 आपका दूसरी तरफ चला जाएगा तो कितना हो जाएगा आपके पास यहाँ पे 11 दूने 22 हो जाएगा यहाँ पे 11 दूने 22 minus के 220 बरावर है 11 को 17 से आप गुणा करेंगे क्या answer आएगा या फिर आप इस 11 को जो है वो दूसरी तरफ ले आएं तब जादा easy रहेगा यह 17x minus के 11 as it is है 11 से दोनों की दोनों value कटेंगी यह कटेगा आपका कितना 20 बार माइनस के 20 बरावर है 17x minus के 11 17x इस तरफ आएगा तो बचेगा 3x और माइनस के 11 प्लस के 20 प्लस माइनस माइनस 3x की बरावर है 9 तो x की value कितनी आगी x की आगी 3 हमें क्या पूचा है r की value पूची है r का ratio क्या है 11 x है x की value 3 तो 11 गुणा 3 ग्यारा तिया 33 option B बिलकुल सही answer इस question का रहेगा अगला अंतिम प्रशन आपके math के section का है उसके बाद next section की बात करेंगे 80 km पती घंटा की ओसरत गती से सताबदी express Kolkata से रांची पहुंचती है तो train सा question यहाँ पे पूचा गया Kolkata से रांची 7 घंटे लगाती है तो दूरी कितनी होगी यह आप से यहाँ पे पूचा गया है तो दूरी समय और गती का जो formula है वो यहाँ पे लगेगा आप सभी जानते है स्पीड बराबर है distance over time का formula लगेगा गती बोली गई है 80 km वती घंटा गती किलोमेटर पर आर में है तो time आर में होना चाहिए वही चीज़ दी गई है स्पीड की जगा भर दिया 80 distance आपको निकालना है और टाइम है 7 घंटे तो ये 7 नीचे से कहां जाएगा उपर 80 को गुणा करेंगे 7 से 7 को 8 से गुणा किया आ गया 56 और एक लगी 0 तो 560 km जो है option A इस question का बिलकुल सही answer यहाँ पर आपके सामने रहेगा तो I hope आपको जितने भी question यहाँ पर math के करवाए गए है वो आपके सारे के सारे बिलकुल सही question गए है अगर आपका फिर भी कोई doubt रहता है comment box में आप हमें जरूर बताएं next section की बात करते है reasoning का section आपके पास दिया गया है missing number का आपके पास यह topic पहला आपके पास दिया गया है इसमें कुछ boxes में आपके number रखे गए है और आपको यह question mark यहां पर दिया गया है आपको इस question mark फिल करना है कोई भी pattern आप लगा सकते हैं चाहिए आप row में लगाएं, column में लगाएं लेकिन ध्यान में रखना है criss cross में आपका method नहीं लगता है कोई भी method आपका या तो row में इन तीन row में लगना चाहिए वही same method इस fourth row में लगेगा या फिर इस पहले column में जो है और दूसरे column में जो method है वही आपके same third column में भी method apply होगा तो row या column के according आप कुछ भी check कर सकते हैं लेकिन आपको ध्यान में रखना है जब कोई एक काफी बड़ी value अगर आपके पास दे गई है तो वही हमेशा हमारा result होता है तो 19 और 30 हमारी कुछ दो values बड़ी है इसका मतलब यह कही न कहीं पर result है तो इस column से जो result निकला है वो सबसे last में लिखा गया है तो इस हिसाब से आप इस answer को check करें कि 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 आप answer reply करेंगे तो कुछ भी method आप लगा के 19 आप कैसे निकालेंगे एक छे और तीन से तो इनको जब आप गुणा करते हैं जैसे कि एक गुणा छे छे और छेत्या अठारा अठारा और प्लस एक कर दिया तो 19 आपने method के लगा है सबको गुणा करके एक add किया तो इसमें भी यही method आपका लगना चाहिए जैसे साथ चो के 28 लेकिन 28 गुणा दो करेंगे तो वो आएगा 56 तो वो 30 के बराबर तो होगा नहीं तो कुछ और pattern आप यहाँ पे apply कर सकते हैं जैसे कि मैं एक और pattern यहाँ पे apply करता हूँ जैसे कि मैंने यह सोचा कि 6 को 3 से गुणा किया 18 और इस value को क्या किया प्लस किया तो कितना बना 19 बना वैसे ही 7 गुणा 4 28 और 28 और 2 कितने 30 तो यह value भी बनगी वैसे ही 5 गुणा 2 कितने 10 10 और 4 कितने 14 तो option B हमारा match हो गया option B इस question का बिल्कुल सही answer रहेगा इस परकार के question आपके पूछा जाते हैं coding से related आपका question है लाल को नीला कहा जाए नारंगी को हरा कहा जाए सफेद को पीला तो मानिक्य का रंग क्या होगा यह आपसे question में जो है वो पूछा गया है मानिक्य जो है वो आपका एक पत्थर है जो आप एक अंगुठी पहनते हैं तो उस परकार का यह होता है तो मानिक्य का रंग कैसा होता है वो आपको पहले सोचना होगा जैसे कि एक simple question मैं आपको समझा जेता हूँ जैसे कि आपको बोला गया है लाल को जो है वो क्या बोला गया है नीला बोला गया है नीले को जो है वो हरा मैंने अपनी मर्जी से कोईशन लिखा है हरे को पीला और पीले को बोला गया है सफेद यह मैंने कोईशन में बोला लाल को नीला बोला गया है नीले को हरा, हरे को पीला और पीले को सफेद अब आप से मान लेते हैं कि एक question पूछा जाए कि आप हमें ये बताएं कि पत्तों का रंग कैसा होता है पत्तों का रंग कैसा होता है तो देखिए आप सभी को पता है पत्तों का रंग कैसा होता है हरा रंग होता है यह आपको पता है लेकिन इस question का answer हरा नहीं होगा क्योंकि यह reasoning का question है तो आपको कुछ न कुछ logic यहाँ पे लगाना पड़ेगा आपने सबसे पहले क्या करना है इस question का original answer निकाना original answer जो आपका mind आपको बता रहा है जीके की form में कि पतों का रंग कैसा होता है हरा आपको original answer मिल गया हरा लेकिन इस reasoning के question में हरे को क्या बोला गया है इस हरे को क्या बोला गया है हरे को माना गया है पीला तो आपका answer क्या हो जाएगा फिर पीला हो जाएगा तो उसी परकार से आपको बोला गया है परकार के आपके रतन होते हैं तो मानिकय का actual Looks रंग है actual original जो इसका रंग रहतों वह क्यासा रहता है लाल लेकिन लाल आंसर नहीं होगा इस reasoning के question में लाल को क्या भोला गया है नीला तो आपका answer क्या रहेगा फिर नीला रहेगा option B आपके इस question का बिल्कुल से ही answer रहेगा अगला प्रशन direction से related है एक हाइकर दक्षिन की ओर जाता है दो किलोमेटर ठीक है वही हमने यहां से चलाया उसको इससे और दक्षिन दिशा में चला गया साउथ में कितना चला गया साउथ दिशा में चला गया कितना चला गया दो किलोमेटर फिर पर पश्चिम की ओर मुड़ता है पश्चिम का मतलब है बैस्ट की ओर मुड़ता है तो बैस्ट किस तरफ है इस तरफ रहेगी एक मिनट इस लाइन को हम थोड़ा सा आगे ड्रो करते हैं यह दक्षिन की तरफ गया था पहले ठीक है दो किलो मेटर अब पश्चिम की तरफ मुड़ गया ठीक है कितना मुड़ा चार किलो मेटर गया ठीक है जी अब उत्तर की तरफ गया उत्तर का मतलब है नोर्थ की तरफ और कितना गया पांच किलोमेटर गया कितना गया पांच किलोमेटर ठीक है जी यहां से यहां तक तो दो किलोमेटर यह हो गया यहां तक तो तीन और जाएगा तभी कितना पहुंचेगा तभी पहुंचेगा पांच किलोमेटर ये 2 और ये 3 तभी कितना हुआ 5 km हुआ अब आगे बोला है बै अपने दाइने और मुड़ता है राइट साइड मुड़ता है और कितना जाता है 4 km ठीक है यहां से चला यहां पे चला गया कितना आ गया 4 km ये भी 4 है तो ये भी 4 इसका मतलब ये distance और ये distance दोनों बराबर starting point था ये इसका ending point है कितनी दूरी पे खड़ा है ये आपको दूरी बतानी है तो कितनी दूरी है ये दूरी यहां से लेके यहां तक दूरी है कितनी 3 तो ये दूरी भी कितनी होगी 3 और कौन सी दिशा है उत्तर दिशा 3 km उत्तर की और option बीस question का भी बिल्कुल सही answer रहेगा अगला प्रशन mathematical operation से आपका प्रशन है किसी निश्चित code भाशा में भाग को plus कहा जाता है ठीक है जी माइनस को गुणा और plus को जो है भाग कहते हैं गुणा को माइनस तो इस उत्तर आपको गयात करना इस प्रशन को आपको निकालना है as it is लिखेंगे क्या प्रशन है 24 लिख दिया आगे है कौन सा सिंबल भाग भाग को क्या बोला गया है चेक करें भाग को बोला गया है प्लस जी प्लस लगा दिया आगे है कितना चोदा आगे है माइनस तो माइनस को क्या बोला गया है माइनस को बोला गया है क्या माइनस को गुणा ठीक है जी गुणा लगा दिया उसके आगे है पांच फिर है पलस को बोला गया है भाग और दस फिर है गुणा के चोदा को बोला गया है माइनस के फोर्टें इस कोशन को आप सॉल्फ करेंगे और इस question में आपको लगाना है board mass का method सबसे पहले करेंगे हम divide as it is लिखेंगे 24 प्लस के 14 into 5 divide को ले आएंगे नीचे 10 और minus के 14 cutting करेंगे कितना आएगा 5 से कट जाएगा 2 बार 2 से 14 कटेगा 7 बार कितना बच्चा 24 प्लस के 7 minus के 14 24 और 7 कितने 7, 4, 31, 31 में से 14 आपके चलेगे तो बच्चे कितने 17 option कौन सा d आपका बिलकुल इस question का सही answer रहेगा आपको ध्यान में रखना है आपको इनके symbol change करने है ये math का question नहीं है ये reasoning का आपका question यहाँ पे है तो आपको symbol जो है वो इनके change करने है अगला question जो है वो आपके पास क्या दिया गया है इस question को try करें 1, 2, 6, 24 और gap है 720 तो जब starting की value छोटी last की value काफी बड़ी तो हमेशा into का pattern आप यहाँ पे follow करेंगे multiply का rule हर बार जो है वो आपका apply होता है यहाँ पे है 720 multiply करेंगे यहाँ जाएगा गुणा 2 यहाँ जाएगा गुणा 3 यहाँ जाएगा गुणा 4 तो यहाँ पे कौन सा pattern लगेगा गुणा 5 और यह होगा आपका automatically into 6 24 को 5 से गुणा करेंगे तो कितना आएगा 120 और 12 को 6 से करेंगे 72 0 as it is 120 आपका जो है वो बिलकुल इस question का सही answer रहेगा अगला question reasoning का है आपका जो आपका analogy का आपका question रहेगा 431 और 12 में आपका कोई न कोई एक relation जो है वो लगा है उसी परकार का relation आपको 345 और question mark में आपको लगाना है तो 431 को मैं 12 कैसे लिख सकता हूँ प्लस करके लिख सकता हूँ 4 और 3 कितने 7 और 1 8 और 4 12 कुछ बन सकता है लेकिन इसमें नहीं बनेगा तो कोई आपको pattern लगाना है 4 को गुणा किया 3 से कितना हैगा 12 12 को गुणा किया 1 से तो answer आगया 12 same pattern आप लगा के देखें 3 345 में लगा के देखें 4 को 3 से गुणा किया कितना हैगा 12 12 को 5 से किया कितना हैगा 60 option है तो option बन गया आपका option B इस question का बिल्कुल से ही answer रहेगा analogy से आपका related question है calendar है आपके अगला प्रशन misty का जनम दिन 27 अप्रायल गुरुबार को हुआ गुरुबार का मतलब है Thursday बीरवार को हुआ Thursday को हुआ और राध्य का जनम 20 अक्टूबर को हुआ उसी वर्ष में हुआ है तो किस दिन हुआ यह आपको बताना है इसका मतलब है आपको एक value पता चलकी कि 27 अपरेल के दिन जो है वो कौन सा दिन है Thursday है मतलब कि कौन सा दिन बीरवार है तो आपको बोला है कि अराध्या का जनम हुआ है 20 अक्टूबर को तो उस दिन कौन सा दिन आएगा यह आपको चेक करना है तो यहाँ पे आप method आप apply करेंगे कितने दिन आप आगेगे April होता है आपका कितने का 30 दिनों का तो 27 अप्रायल तक तो हमारे दिन हो चुके है April के बचे कितने दिन तीन दिन फिर आएगा मैं 31 दिन मैं के बाद जून फिर आएगा जुलाई फिर आएगा अगस्त फिर आएगा सेप्टेंबर और फिर आएगा अक्टूबर अक्टूबर के होते हैं 31 दिन लेकिन हमने जाना कहां तक है सिर्फ और सिर्फ 20 अक्टूबर तक ही जाना इसलिए हम कितने लिखेंगे 20 लिखेंगे सब को आप एड करें या फिर यहीं पर आप कर सकते हैं हफ्तों में सब को एड करके भी आप एल्यू निकाल सकते हैं या फिर मैं यहीं पर हफ्तों में काट देता हूँ 3 है मेरा इजट इस रहेगा 31 में से 28 दिन चलेगे तो बचे कितने 3 दिन बचे 30 में से 28 चलेगे 2 दिन बचे 31 में से 3 दिन बचे 31 में से भी 3 दिन इस 30 में से बचे कितने 2 दिन और 20 दिन मैं आजट इस लिख लेता हूँ नहीं तो इसको मैं हफ्तों में क्या कर सकता था ब्रेक कर सकता था लेकिन मैंने इसको आजट इस लिख लिया अब मेरे को पता है 21 दिनों का या 28 दिनों का क्या होता है हफता होता है तो ये 20 दिन 23 दिन 26 दिन और 2 कितने 28 दिन हफतों में कटेगे 3 और 3 कितने 6 6 और 1 6 और 2 कितने 8 दिन 8 दिनों का मतलब है 7 दिन और 1 दिन हफतों में 7 दिन कटेगे तो लास्ट में बचा कितना 1 दिन तो आपको भीरवार से सर्फ एक दिन आगे जाना है तो बीरवार से अगला दिन कौन सा शुकरबार फ्राइडे ओप्शन ए इस कोशन का सही आंसर रहेगा अगला प्रशन है ब्लड रिलेशन से तो जिनका भी आंसर सबसे पहले निकलता है कुमेंट करके आप जरूर बताएं साथ साथ में अगर M Z की बहन है इसका मतलब है Z की बहन कौन हुई M हुई माइनस लगा दिया Z P की पतनी है P की पतनी कौन है Z P की पतनी है Z अगर ये Z पतनी है तो ये खुद क्या बन जाएगा पती इसलिए डबल एरो लगा दिया पती-पतनी का रिलेशन बना P A का बेटा है A का बेटा कौन है P A यहाँ पे आ गया A का बेटा बन गया P Z का A से क्या रिष्टा है मतलब ये A जो है वो Z को क्या बोलेगी तो ये A का बेटा है और बेटे की पतनी है तो उसकी क्या लगी उसकी लगी बहू उसकी क्या लगी बहू लगी तो आंसर क्या आएगा पुत्र बदू हम हिंदी में बोलते हैं Option A जो है इस कोशन का सही आंसर रहेगा तो जिनका भी Option A यहाँ पे आंसर है इस कोशन में आपको बोला गया है आपके पास जो यह जो कुछ ऐसे उपर अक्षर दिये गए है जैसे कि हैट है बार, बैट, पिन और बाद इनके आगे ऐसा कौन सा अक्षर लगाया जाए ताकि एक नए अक्षर जो है वो बन जाए जैसे कि मैंने लिखा है इन तो इन के आगे ऐसा कौन सा अक्षर लगाया जाए जिससे उसका मीनिंग चेंज हो जाए तो मैंने के लगा दिया, जैसे के लगा दिया इंक बन गया, तो वैसे इन सब में एक कॉमन अक्षर लगेगा कौन सा लग सकता है वो आप चेक करें कौन सान सा लग सकता है E को मैं यहाँ पे जो है वो apply कर सकता हूँ जैसे कि hate है H A T hat E लगा दिया तो बन गया क्या hate उसके बाद bear बन जाएगा उसके बाद bait बन जाएगा B A T bat और B A T E क्या बन जाएगा bait तो bait का मतलब है crude करना ठीक है उसके बाद जैसे कि यह है बात तो उसके बाद क्या बन जाएगा बात बन जाएगा B A T H E मतलब की नहाना तो इन सबके आगे जब E apply हो जाता है तो इसका मतलब सबके meaning क्या हो जाते हैं चेंज हो जाते हैं तो option C आपका बिलकुल सही answer रहेगा अगला last question है आपके reasoning के section का यह question आपके classification का रहेगा यहां पर question उपर नहीं दिया गया है classification का है classification का मतलब है आपको इन चारों option में से कोई एक अलग option ढूड़ना है example मैं आपको इसका दे देता हूँ जैसे कि option दिया गया है save उसके आगे दिया गया है Peylis और उसके आगे दिया गया है आपके पास एक गुलाब तो इन चारों के चारों उप्षिन में से अलग कौन सा होगा वो है आपका गुलाब क्यूं क्यूंकि ये तीन फ्रूट है और ये आपका क्या है एक फ्लाबर है तो उसी परकार से इन में भी आप कोई ना कोई एक मैथड अपलाई करके देखें कोई ना कोई एक पैटर्न ये 10 का स्केर इसका मतलब ऑप्षिन बी सी और डी ये कहीं न कहीं पे किसी वैल्यू का स्केर है लेकिन 8 और 15 किसी का भी स्केर नहीं होते इसलिए ए सबसे अलग होगा तो ए ही हमारा क्या होगा बिल्कुल सही आंसर होगा आप चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें या आपको इस टाइप की क्वेश्चन आंसर की वीडियो आपको डेली टू डेली चाहिए या फिर किसी अनदर टॉपिक के ऊपर भी हम यहां पर डिसकस करें वह भी आप कमेंट बोक्स में बता सकते हैं जी के के सेक्शन का पहला कोशन आपके पास धुआधार कोशन के साथ साथ आपको जो है वह इंपोर्टेंट फैक्ट भी मैं यहां पर आपको बताऊंगा तो बैदिक लोगों के द्वारा जो है वह कौन सी धातु सबसे पहले उपयोग में ली गई थी और रिगबेद में जो है वह इस धातु का उलेक था और इसकी पहचान थी उसको सं नाम से भी हम जानते थे यह आपको ध्यान में रखना है आयस रिगबेद में इसको आयस के नाम से जानते थे और कुछ विदवान जो है वह इसी तामबे को कांसा भी कहते थे कुछ इसे लोहा कहते थे लेकिन आपको पता होना चाहिए कि रिगबेद में कहीं पर भी लोहे स से कोई भी चीजें बनी जो हमें नहीं मिली हैं इसका मतलब कि जो रिक बेदीकार में जो आरेज थे वो लोहे से बिलकुल भी परिचित नहीं थे और तांबे की बात करते हैं कोपर सी यू जो है वो इसका हमारा क्या रहता है एलिमेंट को जो है वो हम सिंबल सी यू के नाम से जो हम वो जानते हैं अगला प्रशन तेरमी शताबदी में राजिस्थान के माउंट अबू में परसिद दिलवाडा मंदिर किसने बनाया था महिंदरपाल, महीपाल, राज्यपाल या फिर तेजपाल तो तेरमी शताबदी में जो राजिस्थान में जो माउंट अबू एक जगा है हनुमानगड जो कि आपका एक AROB वहाँ पर माना जाता है आर्मी का तो वहाँ परसिद एक दिलवाडा मंदिर है वो किसने बनाया था तो दिलवाडा मंदिर जो है वो गुजरात के एक शाशक थे बास्तु पाल और तेजपाल बास्तुपाल और तेजपाल दो थे उनने जो है वो यहाँ पे बनाया था और आपको ध्यान में रखना है ये जो आपका दिलवाडा मंदिर है ये किस धरम से related है तो ये है आपका जैन धरम से related जैनियों का जो है ये मंदिर जो है वो वहाँ पे बनाया गया है परसित दिलवा सबस्क्राद मंदिर के शाशक थे का से साशक थे कौण से आशक थे तेज पाल और बहुत लुए इनहों यह मंदिर बनाया था जोकि जैन धरम से समयंदित है या या फिर रानियों को जो है वो समर्पित किया गया है अगला प्रशन दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलवन किस सुल्तान का परधान मंत्री था तो ये भी अच्छा कोशन आपके पास यहां पर पूछा गया है कि दिल्ली के जो सुल्तान का पद था उसको संभालने से पहले आपक को ये बताना है तो नसीरुदीन option A सही answer है बलबन जो थे वो नसीरुदीन के जो है वो परधानमंत्री रहे थे नसीरुदीन महमूद उनका पूरा नाम था उनके परधानमंत्री रहे थे नसीरुदीन ने बलबन को जो है वो उलुग खां की उपाधी दी थी यह आपको ध्या उलुग खां के नाम से उनको उपाधी मिली थी और 1266 में 1266 इस भी में जब नसीरुदीन महमूद की मृत्यु हुई तो बलवन जो है वो उनका उत्राधिकारी बना था और उसके वो दिल्ली का सुल्तान बना क्यूंकि नसीरुदीन का कोई भी पुत्र उलाद जो है वो उनकी नहीं थी अगला प्रशन आपके पास है दादा भाई नरोजी के अनुसार स्वराज का अर्थ क्या था तो आपको ध्यान में रखना है स्वराज शब्द का सबसे पहले प्रियोग किस के द्वारा किया गया था तो दादा भाई नरोजी के द्वारा जो है वो स्वराज शब शब्द का अर्थ क्या होता है सौराज का अर्थ होता है मेरा साशन सौसासन इसको हम जानते हैं आप्शन बी आपका इस कोईशन का बिल्कुल सही आंसर होगा तो 1906 में कलकत्ता अधिवेशन हुई थी उन्होंने जो है इस शब्द का वहां पर प्रयों किया था और भारती आपको ध्यान में रखना है सौराज शब्द का प्रयोग दादा भाई नारोजी ने किया है और एक फेमस नारा जो है सौराज से भी आपका दिया गया है वो दिया गया है पंडित जवाहाला नहरुजी के द्वारा अगला प्रशन है आपके पास गांधी जी ने सत्याग्रह की कला को अभ्यास के रूप में कहां पर सीखा था काफी अच्छा प्रशन है यूनीक प्रशन है आप सभी जानते हैं कि गांधी जी जो है वो सत्याग्रह को मानते थे लेकिन उस कला को कहां पे उन्होंने सीखा थ आये थे तो गांधी जी जब दक्षिन अफ्रीका परवास के दौरान गए थे तभी उन्होंने सत्याग रहे की जो कला है जो उसका आर्ट है उसको उन्होंने प्रैक्टिस के रूप में जो है वो दक्षिन अफ्रीका में सीखा था उसके बाद अगला प्रशन है भारती संभीधान में मूलभूत अधिकार मतलब की जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं वो किस संभीधान से लिए गये थे काफी अच्छा प्रशन है संभीधान से रिलेट्टिड भारती संभीधान में जो आपके फंडामेंटल राइट है टोटल 6 fundamental right है इससे पहले 7 fundamental right थे जिसमें से हमारा जो property का अधिकार था उसको government of India के दौरा जो है वो उसको elect कर दिया था उसको हटा दिया गया था तो fundamental right हमारे पास total जो है वो 6 बचे थे तो इनमें से किस संभिधान से जो है वो लिये गए थे अमेरिका, UK, Soviet संग या फिर इनमें से कोई नहीं तो आप यहां पर comment करके जरूर बताएं क्या हमारा right answer रहेगा तो fundamental right जो है वो total हमारे कहां से लिये गए हैं वो अमेरिका के संभिधान से लिये गए हैं तो option कौन सा रहेगा option A हमारा बिलकुल सही answer यहां पर रहेगा अगला प्रशन है भारती संभिधान का भाग 4 किस से समंदित है भाग 4 जो part 4 है वो किस चीज से related है part 3 जो है वो कौन से जगा से related है part 4 कौन से चीज से related है यह काफी बार आपका question जो है वो exam में देखने को मिलता है तो आपको पता होना चाहिए भाग 3 में हमारे fundamental right रखे गए हैं और वो हमारे article 35 तक चलते हैं part 4 में DPSP रखा गया है directive principle of state policy जिसको राज्ये के नीती निर्देशक तत्व के रूप में जाना जाता है part 4 जिसमें article 36 से लेके article 51 तक हमारे रखे गए हैं और 51 A से लेके 51 A के तक यह सारे के सारे जो हैं वो हमारे इसमें fundamental duties जो हैं वो यहां पे रखे गए तो 36 से लेके 51 तक directive principle of state policy जिसको राज्ये के नीती निर्देशक तत्व के रूप में जाना जाता है तो यह option D आपका बिल्कुल सही answer है रहेगा अगला प्रशन निमन में से भारत के बहर रास्ट पती कौन से थे जो दो बार के according आपको चेक करना है क्योंकि पहले के टाइम में आपसे बिल्कुल static question to the point आपसे question पूछे जाते थे भारत का पहला रास्ट पती कौन है बरतमान रास्ट पती कौन है कौन सा रास्ट पती दूसरे नमबर पे रहा ये सबसे कम कारेकाल किसका है जबसे जधा कारेकाल किसका है अब question में थोड़ा सा लैवण आपका उठा के जाएगा ऐसे कौन से राश्टरपती से दो बार राश्टरपती के बदपर रहे थे काफी जादा थे लेकिन option के according आपको चेक करना है कि कौन से ऐसे राश्टरपती थे उनका नाम क्या था वो था राजेंदर परशाद भारत के पहले राश्टरपती जिनको बाबू राजेंदर परशाद के नाम से भी हम जानते हैं ये लगातार दो बार जो हैं वो भारत के राश्टरपती रहे थे भारत के प्रत्थम राश्टरपती डॉक्टर राजेंदर परशाद जो की 26 जनवरी 1950 से लेके आपको ध्यान में रखना है 26 जनवरी 1950 से लेके 1962 तक जो है ये भारत के क्या रहे थे परधान मत्री रहे थे जिन में से प्रत्थम बार ये संभीधान सभा का अधियक्ष रहे थे तो उसके अकोडिंग ये राश्ट्रपती न्युक्त किये गए थे और उसके बाद जो 1957 के जो राश्ट्रपती चुनाबों में से राश्ट्रपती का जो पद होता है उनके लिए इनको निर्वाजित किया गया था तो डॉक्टर राजिंदर परशात या बाबू राजिंदर परशात के नाम से उनको जानते हैं ऑप्शन डी इस कोशन का राइट आंसर रहेगा अगला जहने नाइफ कोशन हमारे जीके के सेक्षन का स्वर मंडल का सबसे चमकीला गरहे कौन सा है और से जूरि के अकोडिंग जो है वो दूसरे नंबर पोटा है बुद्ध दूसरे नंबर पे आता है शुकर और तीसर नहमबर पे आता है हमार पास प्रिथभी तो बड़े- liksom सब पर सबसे चंकीला। रहे हैं दूरी में दूसरे नंबर पे आता है और इसको परित्वी की Suktray Tom यहां पे अभी कताब करम भी इसी घ्रह में पाया जाता है इस इसको जो है वITH शांप का टारा भौर सी सभी की वहन इन सभी के नाम से जो है वो हम इसको क्या है जानते हैं तो ऑप्शन डी सुकर राइट आंसर रहेगा अंतिम प्रशन जीके के सेक्षन का बंगलादेश अपनी सीमा को किस भारती राजे से सांजा नहीं करता है यहां पे ना होने की बात आप से पूछी गई हैसा क कौन सा भारती राजे है जो बंगलादेश से अपनी सीमा को टच नहीं करता है तो आपको पता होगा जार खंड क्यूंकि यह तो हमारे भारत के काफी बीच में बीच जैसे में आता है पूरफ साइड आप मानके चल सकते हैं असम त्रिपुरा में घाले तीन ऐसे राजे हैं भारत के बीच लगबग 4096 किलोमेटर लंबी जो है वो अंतरास्ट्री जो सीमा रेका है उनको यह सांजा करते हैं ध्यान में आपको रखना एस्टीमेटिड मैंने आपको बताई है 4096.7 यह 6 के आसपास इसकी वैल्यू मेजर की जाती है बट 4096 किलोमेटर अंतरास्ट्री सी सीमा जो है भारत और बंगलादेश के बीच सांजा की जाती है जारखंडे के ऐसा राजे है जो बंगलादेश के साथ अपनी सीमा को टच नहीं करता है साइंस रिलेटिड पहला प्रशन आपके पास है भीशन सर्दी में ठंडे देशों में पानी की पाई फट जाती है क्या पाइप फैलेगी तो पाइप जो है वो सिकडी होई होती है इसलिए पाइप क्या हो जाती है फट जाती है तो और अप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा अगला थरम किसका यूनित है बताना है आपको थरम थरम किसका यूनिट है थरम किसका यूनिट है आपको बताना है शपावर का शक्ति का उश्मा मतलब की हीट का परकाश लाइट दूरी डिस्टेंस ऑप्शन आपके पास दिये गए हैं बाइलेंग्वल में मैंने आपको यहां पर बता दिया थरम इस दा यूनिट ऑफ पावर हीट लाइट या फिर डिस्टेंस किसका यूनिट है तो हीट का डिस्टेंस यह रहता है आपका और इसको जो है वो ब्रिटिश थर्मल यूनिट में भी इसको काउंट किया जाता है हमारा यह SI यूनिट तो नहीं है लेकिन फिर भी इसको जो है वो हीट का यूनिट जो है वो माना जाता है BTU के अकोडिंग अगला प्रशन आपके पास है अंतरिक श्यात्री को अकास कैसा दिखाई देगा पहले भी हमने डिस्कस किया है क्यूंकि उपर हमारा बायू मंडल इस लिए उसको जो है वो कास कैसा दिखाई देगा उसको और वायू मंडल नहीं है तो इसकी वज़द से रंग कैसा होगा काला होगा next question lens किस से बनते हैं आपको बताना है lens किस से बनाये जाते हैं तो जो हमारे glasses होते हैं वो हमारे किस चीज के बने होते हैं यह आप यहाँ पर बताएं जो lens है वो हमारा बनता है फिलन्ट कांच से यह आपको पहले भी प्रेशन यहां पर बताया जा चुका है फिलन्ट ग्लास का यूज जा है वो mostly बल्लव को बनाने के लिए किया जाता है जो यलो लाइट हमारे बल्लव आते हैं उनमें फिलन्ट क्लाच यह फिर Crown कांच का use किया जाता है Crown और Fillent का ही यूज लेंस बनाने के लिए भी किया जाता है साथ में атовेरे बीरे जो ह barbecue निकल कर आए है तो ये भी आप यहां पर पुद्यान में रक सकते हैं ॥जमत्यकर किसने bladder हंगार ये भी जानते हैं option and this question का right answer रहेगा जिन्होंने atomic के बारे में हमें काफी अच्छे से बताया था अगला प्रशन unique question है जब पुरानी किताबें हो जाती है तो उसका कागज जो है किस रंग का हो जाता है भूरा हो जाता है लेकिन क्यूं हो जाता है कारण आप से पूछा है तो वो जो कागज है व अगर आज आप अपनी बुक्स में जो है अगर आप कोई फूल डालते हैं जैसे कि आपने देखा होगा रोज आपको मिलते हैं कई बार आपकी बुक्स में पुरानी बुक्स में तो जब आप इसमें फूल कोई अगर डालते हैं तो एक और साल किस बात जब आप ओपन करें तो उसका रंग कैसा हो जाएगा ब्राउन हो जाएगा किस बज़ा से होता है सेलूलोज का ओक्सी करन हो जाता है ऑक्सीडेशन सेलूलोज की होने की बज़ा से उसका रंग कैसा हो जाता है brown हो जाता है अगला फ्रशन दो या दो से अधिक तत्वों से एक निश्चित अनुपात में जब कोई चीज बनती है तो उसको हम क्या कहते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको कहते हैं योगिक compound कहते हैं compound का मतलब जब कोई दो हमारे element दो element जो है यह पहला element तूसरा element किसी एक fix ratio में जब बनते हैं fix ratio में जो बनते हैं तो उसको क्या कहते हैं compound कहते हैं जैसे कि हैं हमारे पास water element हमने लिया hydrogen और oxygen अब fix ratio का मतलब hydrogen कितने होने चाहिए 2 और oxygen कितनी होगी 1 तब भी H2O formula बनेगा लेकिन ऐसा नहीं है बनेगा नहीं एक fix ratio में जब उसकी रेशो कभी चेंज नहीं की जाती है और दो element यह दो से जाद element का कोई mixture बना जाता है तो उसको क्या कहते हैं compound या फिर योगिक जैसे कि हमारे पास glucose का formula रहता है C6H12O6 हमारे पास कोई formula है तो इस formula में हमारे पास क्या चीज रहती है इसमें carbon 6 है hydrogen 12 यह भी 6 है oxygen यह 6 है यह भी हमारे पास क्या है fix है तो इस fix वाली चीज को हम नहीं हटा सकते हैं इसलिए हम इसको क्या कहते हैं compound कहते हैं अगला प्रशन sodium की खोज किसने की काफी अच्छा question है sodium की खोज की थी debbie के द्वारा Humphrey debbie option A expression का right answer है sodium का symbol है Na chlorine मिलाने से यह बनता है हमारे पास common salt NaCl जिसको हम बोलते है sodium chloride और यह जो है वो हमारा प्रित्वी पर पाया जाने वाला sixth number का सबसे जादा प्रचूर मात्रा में पाया जाने वाला छठे नंबर का हमारा element है जिसको जो है वो लैबोटरी में सर Humphrey debbie के द्वारा जो है वो 1807 में प्रापत किया गया था उसकी खोज जो है 1807 में हुई थी Na को जो है sodium को जो है कैरोसीन ओईल में रखा जाता है क्यूंकि कैरोसीन ओईल के बाहर निकालने पे जब यह oxygen के contact में आता है तो आग पकड़ लेता है लेकिन जादा था हम यही चीज यहां पर understand करते हैं लेकिन इसके पीछे थोड़ा सा एक concept कुछ और भी है जब हम sodium को कैरोसीन से बाहर निकालते हैं तो आग पकड़ लेता है लेकिन आग तो पकड़ता है लेकिन इसका scientific carbonate co2 उसके साथ direct hit करती है जिसके बाद वह carbonate बन जाता है और जब उस carbonate से उस carbon बाली चीज़ को हटाया जाता है तो वह क्याप कर लेता है oxygen के साथ में आने पर आग पकड़ लेता है यह इसका जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा अगला प्रशन आपके पास 9th question जब सरीर के साथ संपर्क में spirit आती है तो हमें कैसी लगती है बिल्कुल ठंडी ठंडी लगती है तो वह क्यों ऐसी लगती है आपने देखा होगा जो पर्फ्यूम है जब आप उसको हाथ में रखते हैं तो एकदम से उड़ जाती है उसको हाथ में रखने पर वह एकदम से इवैपोरेट हो जाती है तो इसलिए वो हमें ठंडक देती है, option C, इस question का right answer है, अन्तिम प्रशन, science से, निमलिकित में से किस द्रब का घनतो सबसे कम है, कौन से liquid की density सबसे कम है, density आप से पूची गई है, स्वच जल, नमकीन जल, पैट्रोल, या फिर मरकरी, पानी की density जो है, वो 1.03 के आजपास है, लगवग, पैट्रोल तो काफी कम है, इसलिए पैट्रोल जो है, वो पानी के उपर तैर जाता है, और मरकरी जो है, वो डूब जाता है, क्योंकि उसकी density काफी जादा है, 13.53, इसलिए जिसकी density कम, वो पानी के उपर तैरता है, जिसकी density जादा, वो पानी के बीच में डूब जाता है, तो सबसे जादा कम घनत वो बोला है, तो कम किसका है, पैट्रोल का option C, right answer आपके पास रहेगा, अगले question को हम understand करेंगे, हिमाचल के SSC के जो आपके exam रहते हैं, और अभी कुछ time में आपका जो है वो center university का आपका exam आने वाला है, या फिर जितने भी आपके entrance exam अभी होने वाले हैं, BAD entrance है आपका, HPU, MSE का आपका exam है, या फिर आप किसी another exam की त्यारी कर रहे हैं, तो उसमें आपके लिए English आपके लिए पूछी जाती है, हिमाचल पटवारी, SSC, हिमाचल पुलिस की भरती भी आपकी आने वाली है, conductor का exam आपका भी pending है, JIT का आपका exam अभी होना है, तो उन सब में English जो है वो आप से पूछी जाती है, तो यहाँ पे आप जो है वो question को try करें, क्या इसका right answer रहेगा, साथ में मैं आपको detail में इस question को समझाने की भी try करूँगा, आपको बोला गया है good reading-the sense of the liberal educated mind, आपको यहाँ पे जो sentence आपको बोला गया है, इसमें आप एक और खुद देखें कि यहाँ पे जब हम verb का use करेंगे, तो आपको क्या बोला गया है, कि जो good reading है, वो क्या चीज़ शो कर रही है, sense of liberal educated mind, काफी educated mind को क्या कर रही है, वो यहाँ पे शो कर रही है, मतलब वो उस चीज़ को practice कर रही है, तो ऐसा कौन सा आपका option है, जो यहाँ पे बिलकुल fit होगा, आप उस चीज़ को दर्शा रहे हैं, प्रक्ट कर रहे हैं, तो वो क्या कर रही है, reflect कर रही है, good reading क्या कर रही है, reflect कर रही है आपके educated mind को, तो option C आपका यहाँ पे right answer है, रहेगा, अगला question है आपके पास, यह आपका synonymous से आपका question रहेगा, similar word आपको ढूणना है, similar meaning के साथ है, amend, amend का similar word क्या होगा, amend आपको यहाँ पे बताना है, similar word आपको यहाँ पे बताना है, तो क्या answer आपके पास रहेगा, synonymous का मतलब similar word, तो amend का मतलब है, amendment आपने सुना होगा, amendment का मतलब क्या है, जैसे कि संसोधन हम जिसको बोलते हैं अमेंडमेंट का मतलब है क्या संसोधन अमेंडमेंट का मतलब है संसोधन जैसे कि GST में कोई अगर आपको सुधार करना है तो आप क्या करेंगे उसको हलका सा चेंज करेंगे संसोधन करेंगे सुधार करेंगे मतलब उसको कि correct करेंगे ठीक करेंगे यह हम चीज बोलते हैं और correct करना ठीक करना जैसे कि rectify करना यह आप बोल सकते हैं amend करना correct करना यह भी आप बोल सकते हैं लेकिन ऐसा कौन सा option है जो इसके साथ बल्कुल ठीक होगा तो यहां पर option आपका alter यह भी आपका ठीक रहेगा अल्टर का मतलब है बदलना मतलब की change करना सुधारना आप उसको बोल सकते हैं तो option भी आपका बिल्कुल सही आंसर यहां पर रहेगा अगला प्रेशन इंटॉनिमस रिलेटिड प्रेशन है एब्रीज एब्रीज का मतलब है एब्रीज का मतलब क्या होता है कम करना कम करना जैसे कि हम किसी चीज को conclude करते हैं conclude करने का मतलब है निचोड निकालना उस चीज को छोटा करना कोई बड़ी सी चीज है उसको क्या करना सिंख्षिप्त रूप में उसको नहीं बता के छोटी चीज में उसको बताना चोटा करना उसका एक सार निकालना उसका conclusion निकालना तो इसका विपरीट क्या होता है इसका का बिपरीत होता है किसी चीज़ को लंबा करके बताना काफी बड़ा बताना तो उस चीज़ में हम क्या बोल सकते हैं stretch stretch का मतलब किसी चीज़ को खींचना बढ़ाना फिलाना लंबा करना उसको expand करना ठीक है amplify करना, magnify करना तो stretch जो है option A इसका बिल्कुल सही answer रहेगा अगला प्रशन आपके पास दिया गया है इस substance easily evaporate at normal temperature आपको one word इसके लिए ढूणना है कि आप इसको बोलेंगे ऐसा substance जो easily normal temperature पर evaporate कर जाए उस चीज के लिए हम एक simple से word में क्या चीज बोलेंगे evaporate बोल सकते हैं या फिर आप volatile भी उसको बोल सकते हैं बाश प्रशील पदार्थ जो है उसको इंगलिश में बोला जाता है बोलेटाइल यह इसका मतलब है और अगर steadfast की अगर बात करें तो इसका मतलब है कोई चीज स्थिर रहती है प्रॉपर उसी पुजिशन में रहती है अचल रहती है द्रिड रहती है और enduring का मतलब है कोई चीज टिकाओ है टिकाओ मतलब काफी लंबे समय तक चलेगी और definite तो तो वोलेटाइल ऑप्शन ए इस कोईशन का राइट अंसर रहेगा अगला प्रशन फिफ्ट कोरेक्ट स्पैलिंग आपको यहां पर ढूंड़नी है फाइंड दे कोरेक्ट स्पैल बर्ड चेक करें आप यहां पर सुर्य यहां पर यहां पर कोरेक्ट नहीं होगा यहां पर इनकोरेक्ट होगा यहां पर थोड़ा साब चेक कर लें इनकोरेक्ट की बात यहां पर बोली गई है इनकोरेक्ट आपको ढूंड़ना है यहां पर इनकोरेक्ट की बात बोलेगी है तो anniversary option C right answer होगा क्योंकि ये anniversary की spelling गलत है anniversary का मतलब है किसी चीज का सालगिरा या वर्षगाठ हम बोल सकते हैं तो anniversary की spelling क्या होती है A-N-I-V-E-R-S-A-R-Y ये इसकी spelling है तो option C इसका right answer रहेगा अगला प्रशन है आपके पास S-O-R-I यहाँ पे दिया गया था S-A-R-Y होगा अगला है एक partner in crime one word substitution आपके पास एक और फिर से partner in crime क्या हम इसको बोलेंगे तो उस चीज को हम क्या बोल सकते हैं A-complice option C हमारा right answer रहेगा partner in crime का मतलब है कि किसी crime को करने के साथ में जो आपका सहयोग देता है जिसको हम जुरम में साथ ही बोल सकते हैं या फिर सह अपराद ही आपके अपराद में वो भी शामिल है तो उसको हम बोल सकते हैं तो अगर मैं बात करूँ जो आपके बास first option दिया गया था जैसे उसमें बोला गया है एले भी इसका मतलब है कि कोई चीज़ absent है कोई चीज़ actual में तो हो रही है लेकिन वो चीज़ वहाँ पे नहीं है अनुपस्थती है उसकी अनुपस्थती है helper का मतलँ है जैसे partner जो है उसको helper हम नहीं बोल सकते हैं का मतलब होता है जो मदद करता है असिस्टेंट का मतलब होता है जैसे कि सहायक helper और assistant आप दोनों एक वे में सोच सकते हैं लेकिन जब आपकी एक professional किसी चीज में अगर बात करेंगे तो फिर आपकी वो चीज यहां पर जो है आपका वो चला जाएगा जो आपकी मदद करता है उसको helper हम बोलेंगे तो यहां पर एक compliance जो है इसका meaning होता है जुर्म में जो आपका साथ दे तो partner in crime मतलब option c right answer आपके पास रहेगा a dog runs dash the street आप से proposition का यह word यहां पर पूछा गया है तो यहां पर proposition about का उपयोग जो है वो हम यहां पर कर सकते थे about का उपयोग जो है वो हम कर सकते थे लेकिन यहां पर हम ठीक्स का करेंगे जिए क्यों की of option में नहीं हा थिक हम क्या जाएगा क्याइग डॉड रन डाश दा sırृत अब run कर ह स्का मतलब डॉग जो है किस चीजे में है डॉट है मोशन की चीज़ में तो पी Zahlen को शाग के चीजम में आप जरूर बताएं काल्या प्रसैन के चले अगला प्रशन आप पास इडम फ्रेजिस से है, एकोक अंद बुल स्टोरी किया च्को हम बोलेगे? तो एकोक अंद बुल स्टोरी को जो है, हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी कोई चीज जिसको unhappy unbelievable जिसको हम बोलते हैं, खुद से बनाई जाने वाले स्टोरी, imaginary स्टोरी तो option B, इस question का बिलकुल सही answer रहेगा अगला question आपके पास error से related question है option A, B, C, D में कौन सी चीज आपके पास गलत यहाँ पर दी गई है check करें यहाँ पर तो इसका जो option A है उसमें आपकी कुछ गलती option A आपका right answer होगा यहाँ पर बात बुलीगी है एक don't और दूसरा है unless unless जो है एक पहले से ही आपका negative bird है तो उस unless के साथ आपका not bird आपका use नहीं किया जा सकता क्योंकि don't का मतलब है do not और unless पहले से ही negative feeling जो है वो negative sentence का बोध जो है वो करवा रहा है तो इसके साथ हम not का use हम नहीं कर सकते इसलिए option A में जो है वो आपकी error छिपी हुई है question number 10 है my house is adjacent dash central park क्या इसका right answer रहेगा तो यहाँ पे उसके साथ मैं है जब भी हम close या किसी near की बात करते हैं किसी room के साथ मैं है तो वहाँ पे हम fix proposition की use करते हैं तो वो है हमारे पास to option A जो है वो बिल्कुल सही answer रहेगा अगला हिमाचल जी के से most important question जो है वो हम यहाँ पे discuss करने वाले हैं चेक करें कि कितने question आपके यहाँ पे बिल्कुल सही होंगे तो पहला question आपके पास दिया गया है तक देश आजाद नहीं होगा वो काले कपड़े ही पहना करेंगे हिमाचल जी के से पहले पहले जो अभी तक हमने question discuss की हैं वो आपके हर किसी exam हिमाचल को छोड़के हर किसी exam के लिए state का center का जिस भी level की आप त्यारी कर रहे हैं आर्मी की उनके लिए most important रहेंगे और हिमाचल section जो है वो specially हिमाचल के exam के लिए most important रहेगा मैं बार बार आपके साथ share कर रहा हूँ हिमाचल पटवारी का आने वाले exam जो है वो धुआदार exam होगा क्योंकि सबसे ज़ादा selection उसी exam में जो है वो मानी जाएगी और एक ऐसा exam है जिसको हर कोई जो है वो भर सकता है age की कोई special limit नहीं है 45 तक उसको हम भर सकते हैं सबसे ज़ादा competition उसी exam का रहता है और सबसे ज़ादा JOIT के बाद भरे जाने वाले form जिस exam के हैं वो है हमारा हिमाचल का सबसे बड़ा exam हिमाचल पटवारी का exam तो इस question का आप answer दें क्या right answer इस question का रहेगा ऐसे कौन से ब्यक्ति थे जिन्होंने संकल्प लिया था कि जब तक हमारा देश आजाद नहीं होगा वो काले कपड़े ही पहन के रखेंगे तो डिस्टिक कांगड़ा के रहने वाले थे तो उनका नाम था बाबा कांशी राम option C right answer है अगला प्रेशन किस ब्यक्ति को पहाड़ी गांधी के नाम से जो है वो जाना जाता था answer करें आप इस question का भी क्या इस question का right answer रहेगा पहाड़ी गांधी के नाम से जो है वो हम किसे जानते थे सत्य दे बुशहरी डॉक्टर परमार महात्मा गांधी या फिर बाबा कांशी राम तो किसे हम जानते थे तो पहाड़ी बाबा पहाड़ी गांधी के नाम से जो है वो बाबा कांशी राम को हम जानते थे option D right answer है अगला प्रशन मंडी के दो पर से 253ता सिनानी जिन्होंने गदरपार्टी के लिए महत्त पूरण कारे किया था उनका नाम क्या था आपको बताना है क्या नाम था उनका हरदेव या फिर हिरदाराम भवानी या बदरी सिद्धु एविम कपिल हरी हर एवम महादेव सिद्धु और कपिल तो हो नहीं सकता कोमेडियन है हरी हर महादेव हमने सुना नहीं है भवानी बदरी या फिर हिरदाराम तो हरदेव दियाल हमने सुना है गदर पार्टी क संस्थापक थी तो option a जो है वह हमारा क्या रहेगा राइट यहां पर रहेगा अगला प्रस्वæशन हिमाचल का कौन सा 1974 में हिमाचल परदेश का पांच मा जिला बना था हब 6 जिला हमारा किनोर बना था भी बिलास पूर रियासत का संथापक personal का ब्हारत की सुतनततां चिल्ए जो बिलासपुर रियासत का साशक था उसका नाम क्या था अनंद चंद ऑप्शन बी इस कोईशन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा अगला प्रशन के अंदर सरकार द्वारा नियुक्त राज्य पुनर गठन आयोग ने हिमाचल परदेश को पंजाब में शामिल करने की अगला प्रशन आपके पास है अगला यहां पर यहां पर रिपीट हुआ है कोशन नमबर सिक्स्ट यहां पर कुशन सेवन था ना था रिपीट हुआ है तो अगले प्रशन के उपर चलते हैं डायरेक्ट डॉक्टर यहश्वंत सिंग परमार को हिमाचल परदेश का निर्माता क्यूं कहा जाता है आप सब भी जानते हैं डॉक्टर यहश्वंत सिंग परमार दो कोशन यहां से बन रहे हैं पहला हिमाचल का निर्माता किसे मानते हैं डॉक्टर यश्वंत सिंग परमार लेकिन क्वेशन में थोड़ा सा एक युनीकनेस नाले के लिए आप से क्वेशन थोड़ा से एडवांस लेबल का पूछा गया है कि हिमाचल निर्माता क्यों कहा जाता है ऐसा कौन सा रीजन है कि जिन से उनको जो है वो हिमाचल का निर परमाचल को बनाने में उन्होंने काफी अच्छा योगदान दिया था अगला है आपके पास बोला गया है कौन सा जोड़ा असंगत है कौन सी चीज जो है गलत है इसका जो है बो ऑप्शन ए गलत है अंग्रेज्जों और गोर्खाओं का पहला यूद 1922 में नहीं हुआ था शिमला नगर पालिका का गठन 1859 में ही हुआ था क्राइस्ट चर्च जो है भुकाब आया था उसका प्रस्ताव 1844 में ही आया था तो ऑप्शन ए जो है वो हमारे इस कोशन का सही अंसर रहेगा अंतिम प्रशन आज की इस क्लास का 22 रीगल लोज के निर्मान से पूर्व आपको बताना है तो काफी अच्छा कोशन है और यूनीक कोशन है 22 रीगल लोज के पहले जब नहीं बना था तो अंग्रेज के जो 22 रोए थे कौन से भवन में रहते थे पीटर होफ हाउस में जो थे वो रहते तो आई होप आज की क्लास आप सभी को काफी अच्छी लगी ह है वीडियो को आप लाइक करें शेयर करें हमारे टेलीग्राम और वर्ट्साइप ग्रूप के साथ जरूर चुड़ें जिसमें आपको डे टूडे के करन्ट अफियर पीडिया स्टडी मिटीरियल एच्पी जीके नोट्स इंडिया जीके नोट्स आर्मी से रिलेटेड जीक के उपर प्रोवैड किया जाता है साथ में www.vjpatheducation.com के उपर विजिट करें जिस भी एक्जाम की आप त्यारी कर रहे हैं उनसे रिलेटेड आप मोग टेस्ट पेपर पर परचेज कर सकते हैं आई होप आपको क्लास अच्छी लगी क्लास को लाइक करें शेयर करें चैनल क को सब्सक्राइब करें मिलेंगे एक और नई क्लास के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय ही माचल